अगर आप अपने स्किन पे कोई भी घरेलू रेमेडी बनाकर लगाती हैं और एक भी बाल क्लीन नहीं होता है तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक की हैं। इस छोटी सी चीज़ का यूज करके आप अपने facial hair unwanted hairs को घर पे क्लीन कर सकती हैं, वो भी बिना दर्द, बिना स्किन को नुकसान पहुंचाए। अगर आपके हाथ पैर पे काफ़ी ज़्यादा घने बाल है, फेस पे है और कोई भी घरेलू रेमेडी काम ही नहीं करता है, आप सब कुछ करती हैं लेकिन रिजल्ट आपको जीरो मिलता है, तो आप इसका यूज कर सकती हैं। अभी मैं आप लोग को क्लीन करके दिखाऊंगी। ग्रोथ आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा है। तो आज हम ये वाला रेमेडी इसी पे लगाएंगे और लगाकर लाइव रिजल्ट दिखाएंगे वीडियो में कि कितना आराम से अनचाहे बालों को हटाता है, चाहे आपके फेस पे बाल हो या तो हाथ पैर। तो चलिए फ्रेंड देख लेते हैं कि आज जो सोल्यूशन आप लोग को बताने वाली हूँ बनाने का तरीका क्या है। तो ज़्यादा टाइम पास ना करते हुए वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हमें एक क्लीन बाउल लेना है। बाउल में जो सबसे मेन इंग्रेडिएंट जाएगा वो है एलोवेरा। आप यहाँ पे प्लांट वाला एलोवेरा भी ले सकती हैं, मार्केट वाला है तो उसका भी यूज कर सकती हैं, लेकिन अगर आपको प्लांट वाला एलोवेरा मिल जाता है तो ये रेमेडी और अच्छी बनेगी, इसका जो असर है और ज़्यादा आपकी स्किन पे दिखेगा। तो आपके पास जो भी एलोवेरा हो, कोई मतलब वो नहीं है कि आपको प्लांट वाला ही लेना है, कोई भी एलोवेरा हो एक स्पून भर के आप ले लीजिएगा। एलोवेरा हमारे स्किन को मुलायम बना के रखता है। इस एलोवेरा में बहुत सारे गुण होते हैं जो कि ओवरऑल हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा भी होता है। सभी के चेहरे पे, हाथ पैर पे रोएं जैसे बाल होते हैं, जिसको कि हम लोग रोआ बोलते हैं, मतलब स्किन टोन का छोटा-छोटा बाल होता है। परेशानी कब होती है? जब वही हेयर्स काफ़ी ज़्यादा घना हो जाए, उसका कलर चेंज हो जाए, डार्क हो जाए, तो देखने में बड़ा अजीब सा लगता है। और इसको हटाने के लिए बहुत सारा ट्रीटमेंट भी हम करा लेते हैं, लेकिन हमें कहीं भी मनचाहा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। लेकिन इस सलूशन से आपको ज़रूर रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसमें हम दूसरी चीज़ जो ले रहे हैं फ्रेंड, वो है चावल का आटा। चावल का आटा ये घर का बना हुआ है, थोड़ा सा दरदरा है। अगर आप मार्केट वाला ले रही हैं तो बिल्कुल फाइन पाउडर मिलता है, क्योंकि मार्केट वाला मैं भी यूज करती हूँ, वो बिल्कुल फाइन होता है। लेकिन जो हम घर पे तैयार करते हैं ना, वो हल्का फुल्का दरदरा होता ही है। तो इस सलूशन में हमें थोड़ा सा दरदरा ही चावल का आटा लेना है, ठीक है। अब इसमें हम आधा स्पून भर के ले रहे हैं कॉफ़ी पाउडर। चावल का आटा हमारे स्किन को स्क्रब करेगा, पोर्स में जितना भी धूल मिट्टी होगा, गंदगी होगा, उसे खींच के निकालेगा, स्किन पूरी तरह से क्लीन कर देगा। और कॉफ़ी जो है, इसमें जो कैफीन पाया जाता है वो हमारे अनचाहे बालों को काफ़ी ज़्यादा वीक कर देता है, आराम से बाल निकलने लगता है। तो एक स्पून, आधा स्पून, मतलब अगर क्वांटिटी आप इसे ज़्यादा करना चाहती हैं, इसे ज़्यादा बना रही हैं तो एक स्पून कॉफ़ी लीजिएगा। लेकिन अगर सिर्फ आप अपने फेस के लिए तैयार कर रही हैं तो आधा स्पून काफ़ी होगा। मैं यहाँ पे आधा स्पून ली हूँ।
और इसमें जो तीसरी चीज़ हम ले रहे हैं फ्रेंड, वो है पिसी हुई चीनी। आप यहाँ पे खड़ा चीनी भी ले सकती हैं, लेकिन उस केस में अगर आप मार्केट वाला चावल का आटा ली हैं तब, ठीक है। मैं यहाँ पे पिसी हुई चीनी इसलिए ली हूँ ताकि मैं घर का चावल का आटा ली हूँ, वो थोड़ा सा दरदरा है। और खड़ा चीनी भी अगर इसमें हम ले लेती तो ये काफ़ी ज़्यादा मतलब स्किन को काफ़ी ज़्यादा रेड कर देता, तो इसलिए पिसी हुई चीनी मैं यहाँ पे ले रही हूँ। दोनों को बैलेंस कर लेना है, ठीक है। इसमें हम चुटकी भर ले रहे हैं कस्तूरी हल्दी, जो कि वाइट टर्मरिक है। किचन का ले रही हैं तो इससे भी कम लीजिएगा, किचन का हल्दी भी आप यूज कर सकती हैं, क्योंकि एक कमेंट आया था कि दीदी मेरे पास वाइट टर्मरिक नहीं है, तो डियर आप किचन का भी ले लीजिएगा, लेकिन क्वांटिटी कम करके, क्योंकि उसमें होता है कलर। इसमें हम जो ले रहे हैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट वो है थोड़ा सा नींबू का रस। नींबू के रस में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होता है। नींबू का रस हमारे स्किन को ब्राइट करता है और इसको थोड़ा सा और पावरफुल बनाने के लिए इसमें हम दो से तीन बूंद ले रहे हैं कोकोनट ऑयल। अगर आप इसमें कोई भी ऑयल नहीं लेंगी और आप जब लगाएंगी ना तो निकालना थोड़ा सा आपको मुश्किल लगेगा, काफ़ी ज़्यादा दर्द होगा, दाना भी निकल जाएगा। तो इसमें आपको बिल्कुल थोड़ा सा दो से तीन ड्रॉप ले लेना है कोकोनट ऑयल। कोई भी ऑयल आप यहाँ पे ले सकती हैं, कुछ भी नहीं है तो आप फ्रेश दूध की मलाई आधा स्पून इसमें ले लीजिएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स करना है। जितना ज़्यादा मिक्स करेंगी ये काफ़ी अच्छे से मिक्स भी होगा और ये बहुत अच्छा सोल्यूशन बन के रेडी भी होगा। इसमें एक चीज़ और हम मिक्स किए थे जो कि स्किप हो गया है, थोड़ा सा मैं ली थी यहाँ पे खाने वाला नमक। जो नमक होता है ना, जो कि वाइट नमक हम किचन में यूज करते हैं, नमक दरदरा होता है, नमक हमारे अनचाहे बालों को हटाने में मदद करता है। नमक से बाल जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, उसका जड़ काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। तो नमक आप यहाँ पे आधा स्पून लीजिएगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा बालों की ग्रोथ हमारे हाथ पैर पे दिखता है और फेस पे, अपर लिप पे तो इतना ज़्यादा बाल आता है चिन एरिया पे कि जैसे लगता है दाढ़ी मूछ सी आ गई है। और बहुत सारी जो गर्ल हैं इससे परेशान हैं। महिलाओं के फेस पे भी हेयर्स की ग्रोथ होती है। देखिए ये कोई बहुत बड़ा skin problem नहीं है, इसका इलाज आप घर पे अपने हाथों से कर सकती हैं। ये बिल्कुल नेचुरल है। शरीर पे बाल आना नेचुरल है। पुराने ज़माने में उपटन क्यों लगाया जाता था, ताकि जो रुआ है वो तुरंत क्लीन हो जाए और वही बच्चे बड़े हों तो उनकी स्किन पे बाल ना हो। लेकिन आजकल पीसीओडी की समस्या से काफ़ी ज़्यादा बाल की ग्रोथ हो रही है और ज़्यादातर महिलाओं में पीसीओडी की समस्या देखी जा रही है। उसी की वजह से हेयर्स की प्रॉब्लम कुछ ज़्यादा ही देखने को मिल रहा है। और जो पीसीओडी की वजह से बाल आता है ना फ्रेंड, उसका जड़ काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, मजबूत होता है, उस पर कोई भी घरेलू रेमेडी काम ही नहीं करता है। इसीलिए आप लोग कोई भी घरेलू रेमेडी लगाते हैं ना, उसका कोई भी रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलता है। तो उसका रीज़न यही है, पीसीओडी की समस्या, उस पर कोई भी घरेलू रेमेडी जल्दी से काम नहीं करता है। अभी इस सोलूशन को हम लगा लिए हैं, जहाँ पे मतलब मेरे हाथ पे काफ़ी ज़्यादा बाल है और मैं लगा करके इसे छोड़ दूंगी।
करीब वही आधा घंटा के लिए। तो आप लोग देख सकते हैं, आधा घंटा लगा करके मैं छोड़ी थी और स्किन पे काफ़ी ज़्यादा सूख गया है, स्किन में चिपक गया है। और जितना भी हेयर्स है सारा क्लीन तो नहीं होगा, लेकिन हाँ काफ़ी हद तक बाल निकल जाएगा। अभी मैं रिजल्ट भी आप लोग को लाइव दिखाऊंगी। अब आपको क्या करना है, ये थोड़ा सा चिपचिपा है, काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा है। अब हम यहाँ पे लिए हैं थोड़ा बेसन, और बेसन लगा लगा के हमें अच्छे से बालों के अपोजिट डायरेक्शन में मसाज करना है। इस तरीके से मसाज करेंगी ना, मोटे बाल तो नहीं निकलेगा, लेकिन जो रोआ है वो आराम से निकल जाएगा। जैसे लगेगा कि आपको चींटी काट रही है, थोड़ा बहुत दर्द होगा और स्किन भी थोड़ा सा रेड हो ही जाएगा, क्योंकि इस तरह का पैक जब हम लगाते हैं ना तो स्किन हल्का फुल्का रेड हो ही जाता है। तो अभी हम बेसन लगा लगा के अच्छे से मसाज कर ले रहे हैं, आप लोग के सामने ही आप लोग देख सकते हैं। थोड़ा बहुत रेड हो गया है, पर ये नॉर्मल है, ये तुरंत आधा एक घंटा में ठीक हो जाएगा, आपका स्किन पहले की तरह हो जाएगा, वो रेडनेस जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा आराम से। हर किसी के फेस पे बाल होता है, सभी के फेस पे, हाथ पैर पे हेयर्स की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होती है। और इसको हटाने के लिए बहुत सारे लोग वैक्स करते हैं, फेस पे थ्रेडिंग करते हैं, फेस पे रेजर कर लेते हैं, लेकिन ये परमानेंट सलूशन नहीं है। एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा कि आप अगर अपने फेस पे रेजर करती हैं, वैक्स करती हैं, तो दोबारा से जो बाल आया होगा वो कितना हार्ड होगा आपको खुद पता होगा, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कितना हार्ड बाल की ग्रोथ हुई है। अभी इसे मैं क्लीन करके आप लोग को दिखाऊंगी, अभी मैं धुल करके आऊंगी और क्लीन करके दिखाऊंगी, बने रहिएगा वीडियो पे। तो लो जी, अभी मैं क्लीन करके आ गई हूँ और काफ़ी सारा बाल क्लीन हो गया है। आप लोग देख, आप लोग खुद देखिए रिजल्ट, कैमरा में मैं साफ दिखा रही हूँ। जो मोटे बाल है वो नहीं निकला है, लेकिन जो हल्का फुल्का रोआ था ना, बहुत बारीक बाल था, वो क्लीन हो गया है। कहीं कहीं आप लोग देख सकते हैं स्किन काफ़ी साफ लग रहा है, क्योंकि वहाँ का जो बाल था हट गया है। लेकिन जो मोटे बाल है उसके लिए मैं कंटिन्यू इसे हफ्ता दिन लगाऊंगी, सारा क्लीन हो जाएगा और हफ्ता दिन के बाद आपको रिजल्ट भी दिखाऊंगी कि ये किस तरीके से काम किया है। ये रेमेडी बहुत अच्छी है, नेचुरल है, आप इसका यूज कर सकती हैं अनचाहे बालों को साफ करने के लिए। और जैसा भी आपको रिजल्ट मिलता हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पर एक बार में ना रिजल्ट मिले, कंटिन्यू आप हफ्ता पंद्रह दिन इसे कर लीजिएगा। अपर लिप पे लगा रही हैं, मतलब कि फेस पे लगाना चाहती हैं तो पूरे फेस पे मत लगाइएगा, क्योंकि निकालना थोड़ा सा आपको मुश्किल लगेगा। तो उसके लिए आप थोड़ा सा इस सोल्यूशन को लीजिएगा और जहाँ पे बाल है उस एरिया पे लगाइएगा, और जब सूख जाता है तो मसाज करके निकाल दीजिएगा।
बहुत अच्छा घरेलू रेमेडी आज आप लोग के साथ में शेयर की हूँ। कॉफ़ी में स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज होता है, तो आप इसका यूज करिएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। और सारा रेमेडी जो होता है नेचुरल, थोड़ा स्लो काम करता है, तो परेशान आपको बिल्कुल भी नहीं होना है, लेकिन ये लॉन्ग टाइम तक रिजल्ट देगा। अगर एक बार home remedy के थ्रू बाल हट गया तो उसकी ग्रोथ भी काफ़ी कम हो जाएगी और बहुत दिनों के बाद बाल निकलेगा। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हुए, मुझे पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।